इंडियन टेस्ट टीम को इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरत जिस तरह के प्लेयर्स की है वो है Fast Bowler, क्योंकि इंडिया का टेस्ट क्रिकेट में fast bowling का पूल थोड़ा सा छोटा होता हुआ नज़र आ रहा है। तो इस बार के रणजी ट्रॉफी सीजन में क्या कुछ ऐसे गेंदबाज निकले हैं जो आने वाले टाइम में इंडियन Fast Bowling पूल में शामिल हो सकते हैं और इंडिया के लिए टेस्ट क्रिकेट खेल सकते हैं। तो ऐसे पांच खिलाड़ियों की बात हम इस वीडियो में करेंगे जिन्होंने इस रणजी सीजन विकेट्स भी लिए हैं, अपना स्किल सेट दिखाया, इंडिया ए के लिए खेले तो वहां पर भी परफॉर्मेंस अच्छी रही और ओवरऑल पिछले दो तीन साल में इतना ग्रो करके वो आए हैं जिनके बारे में आज की डेट में बात हो सकती है कि आने वाले कुछ टाइम में ये इंडिया खेलने के लिए तैयार होंगे या शायद अभी तैयार हैं। तो इन पांच खिलाड़ियों की फेहरिस्त में पहला नाम है कर्नाटका से आने वाले 25 साल के Vidwath Kaverappa का। इस सीजन अगर बात करें तो पांच मैचेस में 25 विकेट हैं, 20 की एवरेज है, छियालीस का स्ट्राइक रेट है। और ओवरऑल अगर बात करेंगे, पिछले सीजन इन्होंने डेब्यू किया था, जो भी टूर्नामेंट खेले वहां पर ये among the top wicket taker थे और ओवरऑल इनके जो 20 मैचेस हैं उसमें 80 विकेट हैं, 20 की ही एवरेज और 45 का स्ट्राइक रेट है। ये गेंदबाज एक फॉर्मेट तक रिस्ट्रिक्टेड नहीं है। व्हाइट बॉल क्रिकेट की बात अगर करेंगे तो लिस्ट ए में 18 मैचेस में 38 विकेट हैं, मतलब एक मैच में दो विकेट से ज़्यादा ये हासिल करते हैं, 15 की एवरेज है, 23 का स्ट्राइक रेट है। ये नंबर्स बहुत इंप्रेसिव हैं, चार के आसपास का इकोनॉमी है। इवन जब टी ट्वेंटी क्रिकेट में भी आएंगे तो वहां पर 13 मैचेस में 23 विकेट हैं, 12 की एवरेज है, 12 का ही स्ट्राइक रेट है और इकोनॉमी रेट है 5.89। कितने गेंदबाज आप देखते हैं जिनका इकोनॉमी रेट जो है वो 6 से कम हो? भले ये डोमेस्टिक क्रिकेट है लेकिन 6 से कम का economy rate T twenty cricket में आपको बहुत रेयर देखने को मिलता है। अब इनकी गेंदबाजी की बात अगर करें तो जिस पेस पर ऑपरेट करते हैं वो अर्ली 130 वाली पेस है, बट इनके पास प्योर स्किल सेट है। पहली चीज इनके पास हाइट है और उस हाइट का इस्तेमाल बहुत बखूबी करते हैं। बहुत सारे गेंदबाज जो है हाइट अच्छी होती है बट उनका रिलीज पॉइंट नीचे होता है because उनका हाथ उतना सीधा नहीं आता। इनका हाथ बड़ा सीधा आता है बिल्कुल कान की सीध से, और अपनी हाइट जो छः फीट से ज़्यादा की है उसका पूरा इस्तेमाल करते हैं और इसीलिए आप देखेंगे कि इनको हमेशा जो है वो एक्स्ट्रा बाउंस मिलता है। मूवमेंट से तो विकेट निकालते ही निकालते हैं, बहुत सारे विकेट इन्होंने डोमेस्टिक क्रिकेट में अपने बाउंस की वजह से निकाले हैं। बैट्समैन इनको पुल करने के लिए जाते हैं, कट करने के लिए जाते हैं, गेंद खड़ी होती है। तो इनको देख के मेरे को जैकब ओरम की कुछ कुछ याद आती है कि जो बड़े जेंटल मीडियम पेस वाले गेंदबाज थे, स्किल सेट थी गेंद को मूव कराने की, शायद उनके पास भी मूव कराने की काबिलियत उतनी नहीं थी, बट उनकी क्या एक्यूरेसी थी और एक्स्ट्रा बाउंस जो उनको मिलता था वो उनके लिए एक विकेट टेकिंग वाली एबिलिटी लेके आता था उनकी गेंदबाजी में। सो, इनके पास वो एक्स्ट्रा बाउंस वाली चीज़ तो है ही है, बट साथ में जो हाथ एकदम सीधा आता है वो इनकी रिस्ट को पीछे लगा के रखता है और उसकी वजह से सीम बड़ी अच्छी जाती है, सीम प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा है और दोनों तरफ गेंद को चला सकते हैं, तो वो काबिलियत इनके पास है। इन द एयर भी गेंद इनकी मूव करती है और जिस तरह का एक्शन का जो हाइट है आके विकेट में हिट करते हैं तो उसके बाद ऑफ द विकेट भी गेंद चलती है। एक्यूरेसी भी रही है, अच्छे एरियाज लगातार इन्होंने हिट किए हैं, तो इसी वजह से ओवरऑल जो सक्सेस इनको मिली है, तो India के लिए आने वाले टाइम में ऑल फॉर्मेट गेंदबाज की बात आप अगर करेंगे तो Vidwath Kaverappa हो सकते हैं। आईपीएल में अब तक इनको मौका मिला नहीं है, लेकिन शायद किसी ना किसी स्टेज पर आईपीएल में भी इनको आने वाले टाइम में मौका जरूर मिलेगा। उसके बाद नंबर दो पर बात करें तो vaibhav arora हिमाचल से खेलते हैं, 26 साल के। इस सीजन सात मैचेस में 28 विकेट है, 21 की एवरेज है, उनतालीस का स्ट्राइक रेट है। ये वो खिलाड़ी है जो बहुत टाइम से डोमेस्टिक क्रिकेट में अच्छा प्रदर्शन कर रहा है और इनके पास भी गेंद को मूव कराने की काबिलियत अच्छी है और इनकी पेस अगर बात करेंगे तो हाई वन थर्टीज़ में गेंदबाजी करते हैं, 140 की पेस पर भी ऑपरेट कर सकते हैं। और इन्होंने रेड बॉल क्रिकेट में जो किया है डोमेस्टिक क्रिकेट में वो आउटस्टैंडिंग है, क्योंकि 24 मैचेस में 88 विकेट है, 22 की एवरेज, 40 का स्ट्राइक रेट। हालांकि इनके बारे में बात ये होती है कि हिमाचल में खेलते हैं जहां पर Fast Bowler के लिए थोड़ा मदद रहती है, बट स्टिल I think बाहर जाकर भी इन्होंने अच्छी गेंदबाजी की है, विकेट्स लिए हैं। अब आपको पता है कि आईपीएल में है, आईपीएल में भी कुछ एक गेंदें एक आधा स्पेल इनकी तरफ से अच्छे देखने को मिले थे, बट ये आईपीएल का सीजन इनका इम्तिहान होगा as a white ball bowler. Red ball cricket के लिए आईपीएल से जज करना ये बेमानी होती है। एक आधा ओवर होता है शुरू में जब आपको रेड बॉल क्रिकेट वाली फील दे के जाता है, otherwise red ball cricket different way में चलती है और white ball cricket different way में चलती है। तो शायद व्हाइट बॉल के उतने बड़े या चैंपियन बॉलर नहीं है, बट रेड बॉल क्रिकेट में इनके पास वो लंबे स्पेल डालने की सलाहियत, टेस्ट क्रिकेट वाला टेम्परामेंट, अच्छी पेस पर ऑपरेट करना और डिफिकल्ट विकेट पर भी विकेट निकालने की जो आर्ट है वो इनको एक अच्छा गेंदबाज बनाती है। और इसीलिए है शायद बीच में थोड़ी सी बात इनकी कम हो गई थी डोमेस्टिक क्रिकेट में, लेकिन इस सीजन दोबारा से इन्होंने पुश किया है कि सेलेक्टर इनकी तरफ भी देखे और इनके बारे में भी बात हो। अच्छा सीजन ओवरऑल इनके लिए ये गया है और अच्छे गेंदबाज भी हैं। उसके बाद नंबर तीन पर कर्नाटका से ही आने वाले इकतीस साल के vasuki koushik, और ये खिलाड़ी भी बड़ा एक्सेप्शनल रहा है। इनका क्रिटिसिज्म पता है क्या है कि 125 की पेस पर ऑपरेट करते हैं, लेकिन इनके बारे में अच्छी बात क्या है, जो चीज़ इनके पास है ना गेंदबाजी में, वो बहुत कम गेंदबाजों के पास दुनिया की क्रिकेट में दिखाई देती है कि गेंद पड़ने के बाद मूव जो करती है वो सबसे मुश्किल स्किल होती है खेलने के लिए बल्लेबाजों के लिए।
आप हवा में होती हुई स्विंग को देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या होने वाला है। लेकिन पढ़ के गेंद जब उस पेस पर कांटा बदलती है तो हमेशा बल्लेबाजों के लिए सबसे मुश्किल चीज़ वही होती है और वो स्किल सेट इनके पास है। वो इनके नंबर्स में भी रिफ्लेक्ट होता है, गेंदबाजी में भी रिफ्लेक्ट होता है। हाइट इनके पास भी अच्छी है, बट शायद उतना इस्तेमाल उस हाइट का नहीं कर पाते, उस पेस का, कदकाठी का नहीं कर पाते, लेकिन इनके पास एक टॉप क्वालिटी स्किल सेट है जिसका इस्तेमाल ये करते हैं और जिससे इन्होंने इस सीजन सात मैचेस में 28 विकेट लिए हैं, 19 की एवरेज है, बावन का स्ट्राइक रेट है। ओवरऑल बात करेंगे 16 मैचेस में 70 विकेट हैं, 16 की एवरेज है और 25 का स्ट्राइक रेट है। और अगर लिस्ट ए क्रिकेट में बात की जाए तो लिस्ट ए क्रिकेट में 34 मैचेस में चौंसठ विकेट है, विकेट टेकर है, 14 की एवरेज है, 25 का स्ट्राइक रेट है। बट इनका इकोनॉमी रेट देखिए, आपको दुनिया की क्रिकेट में कितने ऐसे गेंदबाज दिखेंगे जिनका इकोनॉमी रेट जो है वो 3.43 होगा। वनडे क्रिकेट में, व्हाइट बॉल क्रिकेट में, जहां चार चार सौ रन बड़ी आसानी से बनते हैं। उनकी गेंदबाजी और स्किल सेट की बात करें तो उस तरह का स्किल सेट दुनिया में बहुत चुनिंदा खिलाड़ियों के पास रहा है और उनकी बात जब होती है तो उसमें ग्लेन मैकग्रा का नाम आता है जिनकी गेंद पड़ के कांटा बदलती थी, मोहम्मद आसिफ का नाम आता है जिनकी गेंद पड़ के कांटा बदलती थी। और उनके बारे में एक चीज़ कही जाती थी कि ये जो दोनों उंगलियां हैं ये ऑलमोस्ट उनकी बराबर हैं और इनके बारे में भी मैंने कहीं पढ़ा था कि इनकी दोनों उंगलियां बराबर हैं। ये मेरे को कभी मौका लगेगा तो मैं ज़रूर जाके उनकी उंगलियां चेक करूंगा, बट इसके पीछे की फिजिक्स समझने की कोशिश करते हैं क्योंकि मैं भी उस चीज़ को समझने की कोशिश कर रहा था। और अगर दो उंगलियां ये आपको डिफरेंशिएशन देखने को मिलता है तो इसमें कई बार होता है, एक्चुअल में होता है कि आपका गेंद जो है वो उतना सीधा, उतना सीम आपका नहीं जा पाता, because जब जब दोनों तरफ से बराबर फोर्स नहीं लग पाता, because ये दोनों उंगलियां बराबर नहीं है, तो वो आपको थोड़ा सा बबल होता हुआ और उस तरह की चीज़ दिखेगी। जब ये दोनों उंगलियां बराबर होती हैं तो जो फोर्स लगता है बॉल के पीछे, बैक स्पिन जो आप कराते हैं वो बड़ा इक्विवेलेंट होता है। तो वो फ़र्क मेरे हिसाब से मेरे को ऐसा फील देता है कि पड़ सकता है। मुझे नहीं पता इस पर्टिकुलर बात में कितनी सच्चाई है ग्लेन मैकग्रा, मोहम्मद आसिफ के बारे में और इनके बारे में, कि जिनके बारे में कहा जाता है कि इनकी दो उंगलियां जो हैं वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बराबर हैं। उसका एक नतीजा हमें उस स्किल सेट के रूप में देखने को मिलता है जो दुनिया के बाकी तेज गेंदबाजों में आपको दिखाई नहीं देता है। उसके बाद नंबर चार की बात करें और नंबर चार पर है प्योर तेज गेंदबाज himanhsu chauhan, जो दिल्ली के लिए इस सीजन खेले, सात मैचेस में तीस विकेट लिए, अट्ठारह की एवरेज और अड़तीस का स्ट्राइक रेट। ये गेंदबाज अपनी पेस से इंप्रेस करके गया और fast bowling के माइंडसेट से इंप्रेस करके गया। स्किल सेट आने वाले टाइम में और इम्प्रूव होगा, गेंदबाजी कैसे करनी है वो सारी चीज़ें सीखेंगे, बट एक जो टेम्परामेंट होता है fast bowling का, जो तरीका होता है सेटअप करने का, विकेट निकालने का जो आर्ट होता है कि कैसे आप पीछे वाली गेंद से आगे के लिए सेटअप करते हैं और आगे वाली गेंद से पीछे के लिए सेटअप करते हैं, वो कुछ चीज़ें और झलकियां himanhsu chauhan ने इस सीजन दिखाई हैं। बिकॉज एमपी के खिलाफ एक मैच था, इन्होंने जिस तरह से पीछे गेंद करते रहे, फिर यॉर्कर पे विकेट निकाला और लेंथ पर करते रहे, फिर बाउंसर जिस तरह से मार के सेटअप किया बैट्समैन को, तो ये दिखाता है कि विकेट निकालना इनको आता है, आर्ट इनके पास है, गेंद मूव अच्छी करती है, बट शायद अभी थोड़ा सीम पे काम करने की जरूरत है और उस एस्पेक्ट को और इम्प्रूव करेंगे और बेहतर होंगे, बिकॉज यंग भी हैं, अभी सिर्फ 21 साल के हैं, तो बहुत क्रिकेट उनके लिए आना बाकी है। उसके बाद नंबर पांच पर जो तेज गेंदबाज है वो है एमपी को सेमीफाइनल तक लाने वाला anubhav agarwal। 27 साल के एमपी से क्रिकेट खेलते हैं, आठ मैचेस में 30 विकेट लिए, 15 की एवरेज और 34 का स्ट्राइक रेट। नंबर्स बहुत अच्छे हैं, नॉकआउट में प्रदर्शन बहुत अच्छा रहा और इनके पास भी गेंद को मूव कराने की काबिलियत है। आप एक चीज कॉमन देखेंगे सारे गेंदबाजों में, कोई भी गेंदबाज ऐसा नहीं है जिसके पास गेंद को मूव कराने की काबिलियत ना हो, सिर्फ एक्यूरेसी हो या उस तरह का गेंदबाज हो। आपको इस लेवल पर खेलना है तो स्किल सेट तो होना ही पड़ेगा, जो कि इनके पास है। बट इनको देख के आपको एक फील आएगा कि बहुत सारी चीज़ें बायोमैकेनिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से गलत हैं, बट टेक्निक के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ चीज़ें सही हैं। अब बायोमैकेनिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं इनका एक्शन देखूं, जिस तरह से ये फिनिश करते हैं, उसमें ये बहुत स्कोप छोड़ देते हैं अपनी पेस बढ़ाने का। 130 के आसपास की पेस पर गेंदबाजी करते हैं। जैसे कहा जाता है कि अगर आपका हाथ नॉन बॉलिंग आर्म जल्दी गिर रहा है तो आप बॉल को अच्छा कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, लेकिन अगर वही नॉन बॉलिंग आर्म ज़्यादा देर ऊपर रह जाए तो वो आपकी पेस को कट कर देता है। इनके साथ ये दूसरा वाला केस है, वो ज़्यादा देर रहता है, गेंद को अच्छा कंट्रोल कर पाते हैं, बट उसकी वजह से पेस कट डाउन होती है इनके एक्शन में। थोड़ा रिलीज काइंड ऑफ बॉलर ज़्यादा है और सीधा गेंद निकलता है, सीम अच्छी चलती है, वो अच्छी चीज़ें हैं। बट ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि नॉन बॉलिंग आर्म इनका उतना अच्छा काम नहीं करता जितना अच्छा काम इनका बॉलिंग आर्म करता है। तो अपने पोटेंशियल का अभी 100% यूटिलाइजेशन नहीं कर पा रहे हैं जितना इनके पास है। अगर इस छोटी सी चीज़ पर काम कर लें, ये इनके 5-7 यार्ड पेस को बढ़ा सकता है और साथ में और पेनिट्रेटिव नज़र आएंगे। बिकॉज 130 के पेस पर जिस तरह से गेंद इनका स्विंग हो रहा है, ऑफ द विकेट निकल रहा है, अगर उस पेस को 135, 137 तक पहुंचा दें तो बहुत इफेक्टिव गेंदबाज हो सकते हैं। नंबर्स में तो आप देख ही रहे हैं जिस तरह से उन्होंने गेंदबाजी की, टेम्परामेंट की भी बात होगी कि नॉकआउट्स में आके इन्होंने अच्छे स्पेल डाले। क्वार्टर फाइनल सिंगल हैंडेडली इन्होंने एमपी की टीम को जिताया, सेमीफाइनल में भी एक 5 विकेट हॉल का स्पेल डाला, अनफॉर्चुनेटली जिता नहीं पाए, लेकिन उनकी तरफ से गेंदबाजी बहुत अच्छी देखने को मिली थी। तो दोस्तों ये थे वो 5 तेज गेंदबाज जो आने वाले टाइम में इंडियन क्रिकेट के फ्यूचर हो सकते हैं। अब डिपेंड करेगा इनमें से कौन कितना आगे जाता है, लेकिन मुझे लगता है ये पांचों गेंदबाजों के पास वो पोटेंशियल भी है, वो परफॉर्मेंस भी उनसे इस सीजन देखने को मिली है जो आने वाले टाइम में इनको इंडियन क्रिकेट की तरफ या एटलीस्ट इंडिया ए की तरफ पुश करेगी। आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशन कैसी लगी है कमेंट करके जरूर बताइएगा। अच्छी लगी है तो लाइक जरूर करें हमारे वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you, see you in next video.